गंजम में आप चले जाइए, जब मैं गंजम के अंदर मेरी टीम के साथ ट्रैवल कर रहा था, वो बैस्टियन है भारतीय BJD का। वहाँ पे मुझे यूथ, महिला, पुरुष सब अक्रॉस कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को हम प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। सो ओवरऑल पिछली बार आठ सीट भारतीय जनता पार्टी की उड़ीसा के अंदर आई थी। इस बार मैं आपको निश्चित रूप से कह सकता हूं कि पिछली बार से बहुत ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन बीजेपी लोकसभा में उड़ीसा में करेगी। वोट शेयर भी बढ़ेगा और सीट शेयर भी बढ़ेगी। तो वो ज़्यादा वोट जो है वो बीजेपी की तरफ जा रहा है कई एरियाज के अंदर, मेजर एरियाज के अंदर। इसीलिए बीजेपी का जो ग्राफ है वो इस बीजेपी का वोट शेयर इस बार BJD से ज़्यादा आ सकता है। और कुछ BJD का एंटी इनकम्बेंसी वोट है वो भी बीजेपी की तरफ ट्रांसलेट हो रहा है लोकसभा लेवल पे। पांडियन जी अगर अपने नाम पे वोट लेने जाएंगे तो उनको वोट्स नहीं मिलेंगे उड़ीसा के अंदर। Naveen patnaik के नाम पे ही उनको वोट मिल सकते हैं। दो नैरेटिव चल रहे हैं कि क्या ये Naveen patnaik का चुनाव है कि क्या पांडियन जी का चुनाव है। तो ये दोनों नैरेटिव में रोल अलग होंगे। और मान लीजिए जब BJD टिकट डिस्ट्रीब्यूशन करेगी उसमें क्या कितने डिसेंडेंट्स खड़े होंगे।
ନମସ୍କାର, Amna Samna को स्वागत करुछि मु शक्ति। आज Amna Samna रे आम सहित अछंती जातीय टेलीविजन र जणे अति चर्चित चेहरा, देशर जणाशुणा ସେଫୋଲୋଜିଷ୍ଟ ତଥା ଜନ କୀ ବାତର ଫାଉଣ୍ଡର Pradeep Bhandari जी। ଏବଂ ତାଙ୍କର ରେକର୍ଡ ହେଉଛି ଯେ ଅଣଚାଳିଶଟି ନିର୍ବାଚନ ସମ୍ପର୍କରେ ପୂର୍ବାନୁମାନ ଦେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଅଧିକାଂଶ କ୍ଷେତ୍ରରେ ତାହା ସତ ପ୍ରମାଣିତ ହୋଇଛି, ଆକୁରେଟ୍ ପ୍ରମାଣିତ ହୋଇଛି। ଏବଂ ଏବେ ସିଏ ଓଡ଼ିଶା ଗସ୍ତରେ ଅଛନ୍ତି। ଯେହେତୁ ଚବିଶ ନିର୍ବାଚନ ଆଗକୁ ଅଛି, ଆଉ କମ୍ ଦିନ ବାକି ରହିଲା, ତ ଓଡ଼ିଶାରେ କ'ଣ କହୁଛି ନିର୍ବାଚନୀ ପାଣିପାଗ, କାହାର ପଲ୍ଲା ଭାରି ରହିବ ଏବଂ ଲୋକଙ୍କର ନାଡ଼ି ଚିପିଛନ୍ତି ଇଲେକ୍ସନକୁ ନେଇକି, ଆମେ ଆଜି ତାଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେବା। प्रदीप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Amna Samna में।
बहुत बहुत धन्यवाद शक्ति जी, शुक्रिया।
प्रदीप जी, ये तो कभी कभी आश्चर्य लगता है कि इतना एक्यूरेट कैसे आपका पूर्वानुमान जो प्रेडिक्शन है ये बैठता है।
शक्ति जी देखिए, मैं ग्राउंड पे रहता हूँ, मेरी पूरी टीम ग्राउंड पे रहती है और अभी भी मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस वक्त उड़ीसा के अंदर। तो जब भी मैं कुछ उड़ीसा के ऊपर कहूँगा तो मैं खुद ग्राउंड पे ट्रैवल करे बगैर नहीं कहता हूँ। और ये पिछले नौ साल की तपस्या है, चार सौ लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज और एक लाख किलोमीटर ट्रैवल करके, और उसके साथ में सौ लोग मेरे ग्राउंड पे हैं। सो इसी कारण ये गलती के चांसेस कम होते हैं। और अगर कभी मान लीजिए वन परसेंट चांस गलती होती है तो उसको हम इस तरीके से सुधारते हैं कि नेक्स्ट टाइम वो गलती ना हो। सो, ये एक मॉडल है जिसका नाम है probability map of outcome model, जन की बात का, जिसमें बहुत सारे लोगों से ग्राउंड पे बात की जाती है, उसको फिर मैप किया जाता है और फिर किसी अनुमान पे पहुंचा जाता है।
जी, आप तो पूरे देश में तो आप घूमते हैं, लोगों के मन में क्या चल रहा है इलेक्शन को लेकर आप तो ये पूछते हैं, जानते हैं।
जी जी जी
उड़ीसा में भी आए हैं, पुरी गए हैं, ब्रह्मपुर, संबलपुर, सारे जगह गए हैं।
जी
उड़ीसा के बा, बारे में बाद में आएंगे, लेकिन पहले जानना चाहेंगे जो बीजेपी का नरेशन है अब की बार चार सौ पार, तो आपको क्या लगता है देशवासियों के मन में क्या चल रहा है, कितना है ये सच होने का आसार?
देखिए, एक बात तो मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ और ये मैं अब पिछले करीबन 30 दिन से ट्रैवल कर रहा हूँ। एक महीने के अंदर मार्च में मैं अपने फर्स्ट नंबर्स के साथ में आऊँगा। पर ये बात मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि ग्राउंड पे मैं ये देख रहा हूँ कि देश नरेंद्र मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री देखना चाहता है और देश की जनता में कोई कंफ्यूजन नहीं है कि नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। अब मेरी जो समझ कहती है ज़मीन से कि 2014 के अंदर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को कंपैरेटिवली कम लोग जानते थे, तब भी वो 272 के साथ में आए। उसके बाद उनकी, उनका ग्राफ, उनकी जन, जनता के बीच में उनका जन समर्थन और बढ़ा, उनकी रीच और बढ़ी और उनका मैंडेट और बढ़ाया और 300 से ज़्यादा सीट आई। 2024 में मैं ये देखता हूं शक्ति जी कि जितने लोग 2019 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को समर्थन कर रहे थे, ज़मीन पे उससे ज़्यादा लोग समर्थन कर रहे हैं। तेलंगाना के अंदर मैं गया था 2019 में भारतीय जनता पार्टी का 4 सीट्स आई थी, इस बार उससे ज़्यादा ग्राफ होने की स्थिति है। तमिलनाडु में सिर्फ 3 सीट्स पिछली बार आई थी, उससे ज़्यादा बढ़ने की स्थिति है। जिस उड़ीसा में मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, मैं अभी उड़ीसा में ट्रैवल कर रहा हूँ, मैं 2019 में भी था, यहाँ पर मैं 2019 से मत ज़्यादा समर्थन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के लिए देख रहा हूँ। तो कोई भी ऐसा राज्य नहीं है जहाँ से नरेंद्र मोदी का ग्राफ बहुत कम हो रहा है, पर कई ऐसे राज्य हैं जहां से उनका ग्राफ बढ़ सकता है। 11 राज्य हैं जहां पे उनकी सीट्स बढ़ सकती है, 15 से ज्यादा राज्य हैं जहां पे उनकी सीट्स पिछली बार जैसी स्टैटिक रह सकती है। तो आज की तारीख में 2024 में नरेंद्र मोदी 2019 से ज्यादा मजबूत स्थिति में दिख रहे हैं।
एक सवाल है कि अगर देखेंगे पिछली बार 2019 में 303 सीट लेकर आई थी बीजेपी, अगर अब अभी प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं कि 370 लाना है, लाएंगे ये बोल रहे हैं, और 67 सीट्स अगर देखेंगे तो हिंदी हार्टलैंड के जो स्टेट्स है और बाकी उत्तर में जो स्टेट्स है वहां पर लगभग सारे के सारे बीजेपी के खाता में चले गए थे पिछली बार।
जी। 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 हम्म। जी।
तो बाकी जो 67 सीट्स वो कहां से आएंगे? साउथ से और और कहां से?
देखिए, जैसे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में पिछली बार बीजेपी की 64 सीटें आई थी, 64। इस बार बीजेपी का ग्राफ उत्तर प्रदेश के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है। स्थिति उत्तर प्रदेश के अंदर ऐसी है कि सोनिया गांधी भी रायबरेली से चुनाव इसीलिए नहीं लड़ रही कि सोनिया गांधी अगर रायबरेली से चुनाव लड़ेंगी तो हार जाएंगी। हम लोग ने 2 हफ्ते पहले एक पोल प्रिडिक्शन करी थी कि 90% चांस है कि वहाँ पे सोनिया गांधी चुनाव हार सकती हैं। उसके एक हफ्ते बाद सोनिया गांधी जी ने राज्यसभा से नामांकन भरा था। तो उत्तर प्रदेश में उनका ग्राफ बढ़ सकता है अगर आपने हिंदी हार्टलैंड की बात करी। दूसरी बात अगर आप देखेंगे तेलंगाना के अंदर उनका ग्राफ बढ़ सकता है। तीसरी बात अगर आप देखेंगे जिस उड़ीसा में है उस उड़ीसा के अंदर डेफिनेटली ग्राफ बढ़ेगा। उसके बाद बंगाल के अंदर जो पिछली बार जितना ग्राफ रह सकता है, तमिलनाडु के अंदर कुछ सीटें और बेहतर आ सकती है, महाराष्ट्र के अंदर इस बार बीजेपी पिछली बार से ज्यादा लड़ेगी। तो 370 का जो टारगेट है वो 370 आए नहीं आए, पर इतनी बात मैं आपको जरूर कह सकता हूं कि आज की स्थिति के अंदर बीजेपी पिछली बार से ज्यादा मजबूत स्थिति के अंदर दिख रही है। कांग्रेस पार्टी की पिछली बार 52 सीट्स आई थी, उस 52 सीट्स के अंदर से 25 सीट कांग्रेस पार्टी की केरला और पंजाब से आई थी।
उस केरला के, पंजाब के अंदर कांग्रेस पार्टी है नंबर वन की पार्टी नहीं है। अब कांग्रेस पार्टी के बजाय आम आदमी पार्टी भी कंटेस्टेंट के अंदर आ गई है, बीजेपी का भी ग्राफ बढ़ सकता है।
जी।
सो कांग्रेस पार्टी पहले पंजाब के अंदर उसने आठ सीटें जीती थी, इस बार ऐसी स्थिति दिख नहीं रही है। केरला के अंदर पिछली बार कम्युनिस्ट इतनी पूरी तरीके से नहीं लड़े थे और कांग्रेस पंद्रह सीटें जीती थी। इस बार कम्युनिस्ट की सीपीआई है वो अच्छी तरीके से लड़ सकती है, तो ग्राफ पंद्रह से नीचे भी हो सकता है। तो मैं मूलतः ये कहना चाह रहा हूं कि पिछली बार कांग्रेस बावन पे थी, इस बार कांग्रेस नीचे भी आ सकती है। अब आपने हिंदी हार्टलैंड की बात करी, छत्तीसगढ़ के अंदर बस्तर की सीट जो है पिछली बार कांग्रेस पार्टी जीती थी, इस बार बीजेपी वहां अच्छा कर सकती है। असेंबली इलेक्शन में पहली बार पिछले पंद्रह सालों में बीजेपी ने बस्तर के अंदर वोट लेके आई है।
जी।
झारखंड के अंदर जो सीट है वहां पे भी दो सीट जो है वहां पे भारतीय जनता पार्टी पिछली बार नहीं अच्छा करी थी, इस बार जो जो महन जो वहाँ के कैंडिडेट है वो कैंडिडेट ऑलरेडी शिफ्ट हो चुके हैं, उनकी बेटी इस तरफ शिफ्ट हो चुकी है, तो वहाँ पे भी बीजेपी अच्छा कर सकती है। सो, मूलतः मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि आपने कहा कहाँ से बढ़ सकती है ग्राफ, ये हिंदी हार्टलैंड के अंदर भी मैक्सिमाइज नहीं हुआ है, कुछ मार्जिनल इंक्रीज हो सकता है। और नॉन हिंदी हार्टलैंड की जो बेल्ट्स हैं, जैसे उड़ीसा हो गया, जैसे बंगाल हो गया, जैसे तेलंगाना हो गया, यहाँ से ग्राफ डेफिनेटली बढ़ सकता है, महाराष्ट्र से भी बढ़ सकता है। सो ये होगा कि नहीं होगा ये तो हमें आने वाले समय में पता चल जाएगा। तो अभी आप देखेंगे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक एक सीट के लिए लड़ रहे हैं, एक एक सीट के लिए अलायंसेस कर रहे हैं। सो एनडीए डेफिनेटली 2024 में बहुत मजबूत स्थिति के अंदर दिख रही है 2019 के कंपैरिजन में।
लोगों के इसे चर्चा में है कि नीतीश कुमार, बिहार के politics के अगर देखेंगे तो नीतीश कुमार के आने से एनडीए में फायदा या नुकसान?
बहुत फायदा होगा और इसी का कारण सिंपल है कि देखिए एनडीए 2024-14 के अंदर 31 सीट्स पे आई थी, तब नीतीश कुमार साथ में नहीं थे, तब भी वो मेजॉरिटी सीट्स पे आई थी।
जी।
पर जब नीतीश और बीजेपी साथ में लड़े थे तो 2019 के अंदर 39 सीट्स जीते थे, एक सीट बस किशनगंज की हारे थे। इस बार नीतीश के साथ में आने से जो जेडीयू का बेसिक बेस वोट है वो वोट बीजेपी के साथ जुड़ेगा। तो जो कास्ट ट्रांस कास्ट अलायंसेस होने वाला था, जो महागठबंधन और इंडिया अलायंस होने वाला था, वो अलायंस ऑटोमेटिकली टूट गया है। तो अगर दो या तीन सीट का भी फायदा हो तो बीजेपी के लिए तो बड़ा फायदा है, क्योंकि बीजेपी सिर्फ चुनाव जीतने के लिए नहीं लड़ रही है, बीजेपी 303 का आंकड़ा क्रॉस करने के लिए चुनाव लड़ रही है, ये आपको समझना पड़ेगा। सो ओवरऑल अगर मैं आपसे कहूंगा कि हाँ, नीतीश कुमार के आने से बीजेपी एनडीए को एक फायदा हुआ है बिहार में 2024 के कंपैरिजन में।
अगर हम देखेंगे तो लगातार दो चुनाव जीतने के बाद तीसरे चुनाव में उसके ज़्यादा सीट लेकर आना ये आज तक इंडिया में पॉसिबल नहीं हुआ है।
न,
अगर हम देखेंगे प्राइम मिनिस्टर जैसे जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, उनके समय में भी ये नहीं हुआ था। अगर एक बात अगर हम देखेंगे, ये इसके लिए क्या कारण आप देखते हैं? ये मोदी जी की पॉपुलैरिटी या इंडिया अलायंस का वो जो उनके ऊपर भरोसा नहीं, विश्वास नहीं, उनका टूट जाना, ये बीजेपी के लिए फायदा होता है।
देखिए, चार कारण हैं। पहला कारण यह है कि ज़मीन पे कोई भी व्यक्ति अगर ट्रैवल करेगा, मैं इस देश में खुला न्योता देना चाहता हूं किसी को भी, वो ग्राउंड पे ट्रैवल करे, उसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का काम दिखेगा। तो जो भले गरीब हो गया, गरीब के ज़िंदगी के अंदर बेहतरी हुई है, उसके जीवन स्तर में इम्प्रूवमेंट हुआ है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये ज़मीन पे अगर आप ट्रैवल करेंगे लोग आपको कहेंगे। मैं त्रिपुरा में दो हज़ार उन्नीस अट्ठारह में जब गया था तो एक डायरेक्ट फ्लाइट मुझे मिली, आ, मिली थी। आ, आ, अगर आप from Guwahati, from Delhi to Agartala, whereas उसके पहले वो स्थिति नहीं थी। तो अगर आप वैसे ही देखेंगे, जब मैं हुबली में ट्रैवल किया था तो इस बार मुझे एट लेन का हाईवे देखने को मिला था। ऐसे ही जब मैं ग्राउंड पे ट्रैवल करता हूँ मुझे देखने को मिलता है, भले घर हो गया, भले पानी हो गया, हर तरीके से गरीब लोग कहते हैं कि हमें सुविधा मिली है और सरकार हमारे सुख दुख में खड़ी हुई है। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा, जो एस्पिरेशनल वोटर है उसको ये लगता है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हमारे देश का मान सम्मान ग्लोबली बहुत ऊपर किया है, तो ये एक बहुत बड़ी बात है। अभी मैं गंजम के अंदर युवा से था, तेईस साल का युवा था, उसका नाम प्रकाश साहू था। उससे मैंने बात करी तो उसने बोला कि भाई मोदी जी जो को ही हम वोट करेंगे। मैंने बोला क्यों वोट करोगे? उसने बोला कि भाई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हमारे देश का मान सम्मान बहुत बड़े रूप से किया है, जी ट्वेंटी में सब लीडर्स हिंदुस्तान के अंदर आ गए, हम आंख में आंख डाल के देखते, देखो मालदीव ने हमारे को आंख दिखाई क्या हुआ, और हमारा जो ग्लोबल हम लोग बहुत स्ट्रांग हो चुके हैं। तो एस्पिरेशनल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है। तीसरा देखिए, इस देश के अंदर हिंदू रिसर्जेंस जो है, जो सनातन सिविलाइजेशन है, उसके प्रति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने अयोध्या के अंदर राम मंदिर बनाया, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर को बनाया, काशी विश्वनाथ धाम को बनाया, उत्तराखंड के अंदर बद्रीनाथ, केदारनाथ। तो हर जो हिंदू धर्म और सनातन धर्म के प्रतीक हैं, ये पहले ऐसे फुल टाइम सनातनी प्रधानमंत्री जिनने सनातन के पुनरुत्थान के लिए कितना काम किया जितना किसी प्रधानमंत्री ने नहीं किया। और ये देश का डीएनए सनातन है, और इसीलिए लोग जो है जब कंपैरिजन करते हैं इंडिया अलायंस से, वो देखते हैं कि ये लोग पूर्ण रूप से वो हिंदुइज्म को एक्सेप्ट नहीं करते, सनातन को एक्सेप्ट नहीं करते, सिर्फ चुनाव के वक्त एक्सेप्ट करते हैं। इसीलिए जब ये कंपैरिजन होता है तो एक तरफा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को जाता है। और उसके साथ में चौथा कारण है कि इस देश की जो महिला वोटर है वो वीटो वोटर है। मैं कहता हूं ये देश पहले माइनॉरिटी वीटो पे काम करता था, महिला वीटो पे काम करता है। जहां इस देश की महिला वोट करती है वहीं देश के चुनाव का वर्डिक्ट शिफ्ट होता है। उड़ीसा के अंदर भी आप देखेंगे कि मेजॉरिटी महिलाएं जहां वोट करती है वहीं वर्डिक्ट आती है। तो नेशनली ओवरऑल सेवेंटी परसेंटेज महिलाएं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ में है। तो इसीलिए कोई भी आज की स्थिति में उनको हराना ना, ना, मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। और ये इसीलिए ग्राफ बढ़ा है क्योंकि जहां पे उनको वोट नहीं मिलता है वहां पे भी वो उतनी मेहनत करते हैं जहां पे उनको वोट मिलता है। तो अगर आप देखें तेलंगाना, केरला, तमिलनाडु, बंगाल, उड़ीसा, हर जगह इनका ग्राफ बढ़े बढ़ते हुए आपको दिखेगा in terms of votes, some places in terms of seats.
Okay, चार कारण आपने गिनाए हैं जो कि मोदी जी के फैक्टर है, जीतने का फैक्टर है।
जी
अगर हम देखेंगे तो ये चारों में से ये पूरे जितने कारण हैं, सबसे बड़ा यूएसपी क्या आपको दिखता है?
मेरे हिसाब से सबसे बड़ा यूएसपी यही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जनता के मन में एक बात का विश्वास है कि नरेंद्र मोदी कभी भी देश के साथ गलत नहीं कर सकते। तो एक क्रेडिबिलिटी, भरोसा बहुत ज़्यादा है कि मोदी कर रहा है तो देश के हित में होगा।
भरोसा।
ये जो भरोसा है ना, ये भरोसा सबसे बड़ा फैक्टर है। तो जनता कभी एक्सपेक्ट ये नहीं करती कि 10 में से 10 काम हो, पर जनता ये एक्सपेक्ट करती है कि लीडर ने अगर 10 में से 8 काम किए हों तो 2 काम करने के लिए वो तत्पर है। तो उनको लगता है कि 24 घंटे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सिर्फ काम कर रहे हैं, 365 दिन काम कर रहे हैं। तो एक ऐसे प्रधानमंत्री के रूप में उनकी छवि है जो सिर्फ और सिर्फ देश के लिए अपना पूरा जीवन दे रहे हैं और सिर्फ 24 घंटे देश के लिए काम कर रहे हैं। तो वो भरोसा जो है किसी इस देश के लीडर में कहीं और देखने को नहीं मिला है। और मैं जितना घूमता हूँ, मेरे हिसाब से उनके जितना पॉपुलर प्रधानमंत्री, जितनी रीच वाला प्रधानमंत्री देश ने इतिहास में नहीं देखा है।
एक दो तीन दिन पहले आपका एक एनालिसिस हमने देखे थे यूट्यूब पर, वो बंगाल को लेकर, हमारा सा नेबरिंग स्टेट है, तो संदेश खाली का इम्पैक्ट क्या आपको क्या लगता है?
जी जी जी। देखिए, संदेश खाली का इम्पैक्ट बंगाल की राजनीति ना बल की राजनीति होती है। तो अब संदेश खाली के कारण ममता बनर्जी को भारी नुकसान चुनावी रूप से होगा कि नहीं होगा, ये काफ़ी फैक्टर्स पे निर्भर करेगा। पर एक बात तो निश्चित है कि बंगाल की जनता के अंदर गुस्सा है संदेश खाली के बाद में, ये बात निश्चित है। पर बंगाल में सिर्फ गुस्से से आप चुनाव नहीं जीत सकते। बंगाल के अंदर आपको पोलिंग बूथ पे भी अपने लोग रखने पड़ते हैं, पाड़ा में भी अपने लोग रखने पड़ते हैं, वोट भी डलवाना पड़ता है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। और मैंने क्योंकि बंगाल का बहुत एक्सपीरियंस है 2019 और 21 का, तो इसीलिए मैं कहूँगा इसका अभी क्या इससे भारी नुकसान होगा ममता बनर्जी को चुनावी रूप से, ये हमें समय के साथ देखना होगा। पर अभी बंगाल में जनता में गुस्सा है ममता बनर्जी के प्रति संदेश खाली में।
पूरे देश में आप बताएं कि मोदी लहर है, लेकिन हम देखे हैं सुनामी है।
लहर नहीं, सुनामी है।
तो पिछले पांच चुनाव उड़ीसा में अगर देखेंगे तो नवीन जी का लहर था, बीजेडी का लहर था, तो इस बार मोदी की जो सुनामी आ रही है तो नवीन की लहर को ले जाएगी?
देखिए, मैं एक बात निश्चित रूप से कह सकता हूं लोकसभा में, और जो मैं ग्राउंड पे मैं देख रहा हूं, ग्राउंड पे इस बार उड़ीसा के अंदर लोकसभा में बहुत ज़्यादा समर्थन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के प्रति देखने को मिला है। मैं आ, आपको तीन उदाहरण देता हूं। देखिए, मैं पुरी का उदाहरण देता हूं। पुरी एक स्विंग सीट कहता हूं मैं, क्योंकि पिछली बार एक क्लोज कॉन्टेस्ट हुआ था, इसमें बीजेडी निकली थी। इस बार हमारा ग्राउंड का डेटा ये कह रहा है कि बीजेपी पुरी से चुनाव जीत सकती है और एक अपसर्ज देखने को मिला है। तीसरा मैं आपको कहता हूं कि दूसरा मैं कहता हूं आपको, गंजम में आप चले जाइए। जब मैं गंजम के अंदर मेरी टीम के साथ ट्रैवल कर रहा था, वो बैस्टियन है भारतीय बीजेडी का, वहां पे मुझे यूथ, महिला, पुरुष सब अक्रॉस कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को हम प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं। इसके साथ में अगर वेस्टर्न उड़ीसा में आप चले जाइए, संबलपुर इन सब इलाके में, वहाँ आप देख रहे हैं कि बीजेपी का ही गढ़ मजबूत है।
सो अगर ओवरऑल मैं देखूंगा कि जो स्विंग एरियाज हैं वो ज़्यादा बीजेपी की तरफ टिल्ट होने के चांसेस हैं और जो बीजेडी के स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जन समर्थन बढ़ रहा है। सो ओवरऑल पिछली बार 8 सीट भारतीय जनता पार्टी की उड़ीसा के अंदर आई थी, इस बार मैं आपको निश्चित रूप से कह सकता हूं कि पिछली बार से बहुत ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन बीजेपी लोकसभा में उड़ीसा में करेगी। वोट शेयर भी बढ़ेगा और सीट शेयर भी बढ़ेगी। और कांग्रेस पार्टी जो पिछली बार 13% की पार्टी थी, अगर मैं गलत नहीं हूँ, वो सिंगल डिजिट वोट शेयर के अंदर आ जाएगी, early single digit vote share के अंदर आ जाएगी। कांग्रेस उड़ीसा में अपना सबसे खराब प्रदर्शन करने वाली है 2024 इलेक्शन के अंदर।
जैसे बीजेपी वाले बोल, बोल रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी बोला पूरे देश के लिए, लेकिन यहाँ पर उड़ीसा में भी बोल रहे हैं कि 50% तक हम जा सकते हैं, तो उसके संभावना कितने, कितने देखते हैं आप बीजेपी का?
है संभावना। पिछली बार बीजेपी का 38% वोट शेयर आया था, इस बार का प्योर चुनाव बाइपोलर चुनाव होने, चुनाव होने वाला है। ऐसी स्थिति के अंदर बीजेपी मिनिमम 45% को क्रॉस कर सकती है। वो 50 तक टच करेगी कि नहीं करेगी, बट पॉसिबिलिटी है। सो डायरेक्ट चुनाव जो है वो बीजेडी वर्सेस बीजेपी का होने वाला है। ट्राइपोलर जैसे पिछली बार आपने देखा था कई सीट्स पे सदर्न उड़ीसा के अंदर, अ, जो है कांग्रेस पार्टी को भी वोट आया था, इस बार उसकी जो, अ, चांसेस हैं और, अ, उसकी जो संभावना है वो काफ़ी कम है। सो ओवरऑल तीन चीज़ें हैं, यूथ के अंदर भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का ग्राफ बढ़ा है, महिलाओं के अंदर भी बढ़ा है और ब-, बुजुर्गों के अंदर भी बढ़ा है। और ये एक उड़ीसा की राजनीति को मैं कास्ट वाइज से नहीं देखता हूँ ज़्यादातर, और, अ, मैं इसको देखता हूँ क्लास वाइज से। और इस बार क्या हुआ है कि जो स्कीम्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की है वो 2019 से ज़्यादा पहुँची है। तो इसीलिए अगर मैं ग्राउंड पे जब ट्रैवल करता हूँ, कोई बोलता है कि, अ, कोई बोलता है कि भाई घर बना है, कोई बोलता है जल मिला है, कोई बोलता है कि हमको भी चावल मिले हैं। So it's just not that कि it is dependent on the state government, साथ में प्राइम मिनिस्टर के स्कीम्स में भी डिपेंडेंट। और यूथ जो है वो सब क्योंकि यूट्यूब पे कनेक्टेड है, ट्विटर पे कनेक्टेड है, आप चैनल्स देख रहा है, तो वो कह रहा है कि यार मोदी के अलावा किसी और को प्रधानमंत्री नहीं देखना। और उनको पता है कि Naveen patnaik प-, प्रधानमंत्री की रेस में नहीं है। So it's a clear Modi vote in Odisha this time.
तो हम अगर देखेंगे तो सिर्फ मुद्दे से आप पूरे चार कारण गिनाए पूरे देश में मोदी जी के जो जीतने का जो चांसेस बढ़ा रहा है, तो उड़ीसा में हम देखेंगे सिर्फ स्कीम्स के कारण मोदी जी का पॉपुलैरिटी यहाँ पर है या और कुछ कारण आप जानने को मिला?
जी जी। इसके साथ में देखिए, अब लोगों को ये समझ में आ गया है कि प्र-, उड़ीसा को हमेशा अलग तरीके से उड़ीसा वोट करती है, पर प्रधानमंत्री के चुनाव में उनको पता है कि Naveen patnaik तो प्रधानमंत्री रेस में है नहीं। उनको पता है कि मेरे को रा-, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी में चूज़ करना है। पिछली बार उतनी क्लैरिटी नहीं थी, तो इस बार सबके सब लोग, अ, अगर मैं 10 लोगों से बात करूं तो 10 में से 7-8 लोग, 8 के 9 लोग कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हम चूज़ करेंगे राहुल गांधी के ऊपर में। सो जो वो ग्लोबल छवि की भी मैंने आपको बात की, वो भी यहीं पे इम्पोज होती है। पिछली बार क्या था, बीजेपी नई नई पार्टी के रूप में थी, नई नई पार्टी में इसलिए कह रहा हूँ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के अंदर नई नई पार्टी के रूप में थी, उसका सिर्फ सेकेंड चुनाव था। 2000 से 2009 के बीच की मैं बात नहीं कर रहा, बट मोदी के उसमें नई नई पार्टी के रूप में थी। मैं हमेशा कहता हूं कि कोई भी चुनाव जो जीतने का होता है वो 5 साल की जर्नी नहीं होती, 10 साल की जर्नी होती है। तो अगर आप देखेंगे 14 से 10 साल की जर्नी शुरू हुई और ये 2024 के अंदर वो 10 साल की जर्नी कंसोलिडेट हो रही है। इसीलिए बीजेपी अपना 2024 के अंदर बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाली, क्योंकि संगठन भी बढ़-, रीच भी बढ़ी है, लीडर की रीच भी बढ़ी है, विश्वास भी ज़्यादा है।
तो जो एक्स्ट्रा 67 सीट्स के बारे में मोदी जी बोल रहे हैं, तो उड़ीसा में भी उसका कंट्रीब्यूशन,
कंट्रीब्यूट करेगा हंड्रेड परसेंट। आप मेरे इस वक्तव्य को नोट कर लीजिएगा और बाद में आप इसको ज़रूर प्ले करिएगा, क्योंकि मैं कभी भी कुछ बोलता हूँ तो बहुत सोच समझ के रिसर्च करने के बाद और कन्विक्शन से बोलता हूँ। 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उड़ीसा में 2019 से काफ़ी ज़्यादा सीटें मिलेंगी और वोट्स मिलेंगे लोकसभा के चुनाव में।
ये जो वोट होगा जो 48% तक जा सकता है बीजेपी का वोट, ये सिर्फ मोदी जी के पॉपुलैरिटी के लिए या यहाँ के जो local का गवर्नमेंट है उनके खिलाफ भी लोग का जनमत है?
There is, देखिए, लोगों को अब धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है बीजेडी की, वो स्टेट गवर्नमेंट में जितना ज़्यादा उसकी positive and positive pro incumbency थी, वो उतना पॉजिटिव प्रो इनकम्बेंसी नहीं है। कई लोगों को ये भी समझ में आ रहा है कि क्या ये चुनाव पांडियन जी का चुनाव है कि Naveen patnaik जी का चुनाव है, ये सब भी ग्राउंड के अंदर सेंटिमेंट चल रहे हैं इस बार। तो क्या होता है कि कोई भी सरकार जब कुछ समय तक पावर के अंदर रहती है तो एक नेचुरल एंटी इनकम्बेंसी आ जाती है। इसमें एक्सेप्शन सिर्फ एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रहे जिनका ग्राफ ऊपर ऊपर ही बढ़ा है। नवीन इस बार बीजेडी इतनी मजबूत स्थिति के अंदर नहीं दिख रही जितनी मजबूत स्थिति में 2019 में दिख रही थी। So there is some anti incumbency for sure, but साथ में मैं कहूंगा ज्यादा प्रो मोदी इनकम्बेंसी है। मोदीज्म जो है इस चुनाव का पूरा का पूरा नैरेटिव है उड़ीसा के अंदर, ना कि इधर छोटी state anti incumbency. It's Modism which is driving the entire state.
Okay, यहाँ लोकसभा के साथ विधानसभा का भी चुनाव होता है, तो उसका कुछ इम्पैक्ट वोटर्स के ऊपर रहेगा?
जी पड़ेगा पड़ेगा। बीजेपी पिछली बार 20-25 सीटों पे आई थी, जरूर बढ़ेगी। अब बाकी आगे क्या होता है, we have to wait and watch. पर ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट का डायरेक्ट कॉजेशन होगा कि मान लीजिए अगर अगर 100 से या मान लीजिए 100% से लोकसभा में सीट बढ़े तो जरूरी नहीं कि 100 की 100% से बढ़ेगी असेंबली में, पर उसका प्रभाव बढ़त की तरफ तो जरूर होगा।
तो कांग्रेस का पूरा सफाया हो जाएगा ये चुनाव में।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
तो कांग्रेस का जो वोट शेयर है अभी
वो ज्यादा बीजेपी में जा रहा है। अगर मैं कहूं तेरह प्रतिशत कांग्रेस का वोट है, मेरे जितना मेरी समझ कहती है कि कांग्रेस का वो वोट सोलह प्रतिशत, आप असेंबली की बात कर रहे होंगे, हाँ मैं लोकसभा की अगर बात करूँ तो तेरह के अराउंड था, तो आप देखेंगे इस बार कांग्रेस सिंगल डिजिट में आ जाएगी।
16% था पिछले। जी जी जी, ओके ओके, तेरह प्रतिशत, ओके
तो सिंगल डिजिट में से सिक्सटी परसेंटेज ज़्यादा वोट जो है वो बीजेपी की तरफ जा रहा है, फोर्टी परसेंटेज तक वो बीजेडी की तरफ जा रहा है। तो वो ज़्यादा वोट जो है वो बीजेपी की तरफ जा रहा है कई एरियाज के अंदर, मेजर एरियाज के अंदर। इसीलिए बीजेपी का जो ग्राफ है वो इस बीजेपी का वोट शेयर इस बार बीजेडी से ज़्यादा आ सकता है। और कुछ बीजेडी का एंटी इनकम्बेंसी वोट है वो भी बीजेपी की तरफ ट्रांसलेट हो रहा है लोकसभा लेवल पे, तो ये आपको समझना होगा। तो कांग्रेस का इस बार सफाया होने वाला है, उस वोट का मेजर चंक जो है वो बीजेपी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लेके जाएंगे।
ओके। आप तो जो विभिन्न श्रेणी के वोटर है, जो क्या कि सीनियर सिटीजन है, युवा है, तो महिला है, तो किन किस तरह के वोटर मोदी जी के तरफ ज़्यादा झुकाव है?
यूथ और महिला, यूथ और विमेन वोटर जो है, इनफैक्ट मैं कहूंगा कि यूथ और विमेन वोटर में सबसे ज्यादा यूथ वोटर इस बार प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ में।
यहाँ इसे बोलते हैं, बीजेडी का ऐसा दावा है कि जो महिला वोटर है वो उनका यूएसपी है, उनका
असेंबली में जरूर हो सकती है, पर लोकसभा में वो महिला वोटर ज्यादा मोदी के पास जाएगी इस बार। असेंबली में डेफिनेटली उनकी यूएसपी है, पर लोकसभा में मोदी जी के पास जाएगी, ये तय है। और इस बार ये भी तय है कि जितने भी बुजुर्ग वोटर हैं वो ज्यादातर मोदी जी की तरफ जाने वाले हैं।
ऐसा एक नैरेशन चल रहा है कि पांडियन को लेकर बीजेडी में जिनका उत्थान हुआ है, तो उनको लेकर ऐसा एक नेगेटिव वोटिंग हो सकता है, आपको क्या लगता है?
पॉसिबिलिटी है। देखिए, जो भी बीजेडी को वोट पड़ता है वो सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति के नाम पे पड़ता है जिसका नाम है Naveen patnaik. उनके अलावा किसी में वोट लाने की एबिलिटी नहीं है। तो जब तक जनता को पता होगा Naveen patnaik का वोट है, तब तक एक सिचुएशन डिफरेंट होगी। अगर जनता को लगेगा कि ये पांडियन जी का वोट है, Naveen patnaik का वोट नहीं है, तो सिचुएशन डिफरेंट भी हो सकती है। एक ही बीजेडी में वोट गेटर है जिनका नाम है Naveen patnaik.
तो लोग क्या सोचते हैं, पांडियन ऐसे हो सकता है?
अभी लोगों ने इस पर राय नहीं बनाई है।
ओके,
Naveen patnaik के प्रति लोगों की राय स्पष्ट है, पर पांड्य अभी लोगों ने इस पर राय नहीं बनाई है। लोगों ने अभी निर्णय नहीं लिया कि Naveen patnaik का चुनाव है कि पांडियन जी का चुनाव है,
तो एक लाइन हम ड्रा कर सकते हैं, पांडियन जी का उड़ीसा के वोटर में एक्सेप्टेंसी नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
अभी नहीं है। Naveen patnaik की, पांडियन की नहीं है।
ओके,
पांडियन जी अगर अपने नाम पे वोट लेने जाएंगे तो उनको वोट्स नहीं मिलेंगे उड़ीसा के अंदर। Naveen patnaik के नाम पे ही उनको वोट मिल सकते हैं।
आप संबलपुर में गए थे तो हम देखेंगे तो छत्तीसगढ़ में पूरा तो जीत के आई विधानसभा चुनाव
जी, संबलपुर बीजेपी बहुत आराम से जीत जाएगी। कोई western Odisha, western Odisha BJP near to sweep situation के अंदर है।
नहीं, पूरा पूरा वेस्टर्न का अगर देखेंगे, पिछले पिछले बार पूरा का पूरा वेस्टर्न उड़ीसा उठा ले गए।
इस बार भी वही स्थिति रहेगी इस बार, क्योंकि आप एक चीज समझिए, वहां पे वेस्टर्न उड़ीसा के अंदर जब आप ट्रैवल कर रहे हैं तो वेस्टर्न उड़ीसा के अंदर डिप्लीशन होने का वहां पे चांस नहीं है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का वहां पे ग्राफ बहुत सॉलिड है।
ओके,
और अगर वहां पे अभी मान लीजिए कि कुछ लोकल एंटी इनकम्बेंसीज भी हैं, वो भी इलेक्शंस आते आते एक बाइपोलर रेस के अंदर it will eventually fade away. So अभी लोकसभा वाइज से वहां पे मुझे कोई दिक्कत नहीं देखने को मिल रही है, मुझे नहीं ऐसी स्थिति दिख रही कि वहां पे कुछ डेंट हो सकता है। बीजेपी वेस्टर्न उड़ीसा के अंदर काफी अच्छा करेगी, संबलपुर और इन सब इलाकों के अंदर
असेंबली में भी अच्छी करेगी वो वेस्टर्न उड़ीसा में।
कर सकती है। देखिए, मैं असेंबली पे इसलिए अभी कमेंट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि असेंबली एक लोकल चुनाव होता है। अब इस बार मान लीजिए कि बीजेडी के बहुत सारे लोग इस बार टिकट लेने की कोशिश कर रहे हैं। अब अगर एक सीट से सात लोग चुनाव लड़ रहे हैं, छह लोग चुनाव लड़ रहे हैं, उसके अंदर कौन कितना वोट काटेगा, वो सब फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। लोकसभा का सिर्फ वोट मोदी वोट है, तो इसको मैं ईजिली अभी आपको कह सकता हूँ कि इस वोट के अंदर आपको कोई भी डिवीजन देखने को नहीं मिलेगा, कोई वोट कटुआ देखने को नहीं मिलेगा। पर असेंबली लेवल पे क्योंकि इस बार पांड्यन दो नैरेटिव चल रहे हैं कि क्या ये Naveen patnaik का चुनाव है कि क्या पांड्यन जी का चुनाव है, तो ये दोनों नैरेटिव्स में रोल अलग होंगे। और मान लीजिए जब बीजेडी टिकट डिस्ट्रीब्यूशन करेगी उसमें क्या कितने डिसेंडेंट्स खड़े होंगे, बीजेपी कितना यूनाइटेडली असेंबली लेवल पे लड़ेगी, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। इसीलिए लोग असेंबली लेवल पे अभी कमेंट करना थोड़ा जल्दी होगा, पर यह मैं ज़रूर कह सकता हूँ लोकसभा लेवल पे मोदी जी का ग्राफ बहुत ऊपर होगा उड़ीसा के अंदर।
और असेंबली लेवल पे बीजेडी का वोट गेटर सिर्फ एक ही व्यक्ति Naveen patnaik, कोई और नहीं है।
हम देखेंगे तो बाकी प्रदेशों में जहां मोदी जी कैंपेन करने जाते हैं चुनाव के समय, तो वहां वो जी, सीट में जीत पक्की हो जाती है। तो उड़ीसा में क्या हालात है मोदी जी को?
उड़ी देखिए, उड़ीसा में जब बीजेडी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है वहाँ अभी भी वो स्ट्रांग है, पर जो स्विंग एरियाज हैं उन स्विंग एरियाज पे आपको मोदी जी का ग्राफ देखने को मिलेगा। तो यहाँ कई जगह उनको कैंडिडेट्स भी अच्छे बीजेडी को, बीजेपी को फील्ड करने पड़ेंगे। तो ऐसा नहीं है कि अच्छे कैंडिडेट्स के बगैर आप चुनाव जीत जाओगे, कैंडिडेट्स भी आपको अच्छे फील्ड करने पड़ेंगे। ये अनिवार्य कंडीशन है, ये बाकी हिंदी हार्टलैंड में अनिवार्य कंडीशन नहीं है, क्योंकि आप एक चीज़ समझिए, वहाँ पे बीजेपी का ग्राफ हमेशा से रहा है, यहाँ पे बीजेपी एक पार्टी ऑफ फ्यूचर है। ये भी मैं आपको कह सकता हूँ कि बीजेडी नहीं बीजेपी, मेरा जितनी समझ कहती है पार्टी ऑफ फ्यूचर रहेगी पोस्ट नवीन एरा के अंदर, उड़ीसा के अंदर। बीजेडी की स्ट्रेंथ तब तक है जब तक Naveen patnaik.
गंजाम में आप गए थे, जो बीजेडी का नवीन जी का गढ़ है, तो वहां पर आप बोल रहे थे कि वहां भी लोग मोदी जी के तरफ ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
जी जी बिल्कुल, अगर आप पिछली बार के भी इलेक्शन के रिजल्ट को गंजम में ऑब्जर्व करेंगे तो बीजेपी का वोट शेयर 2014 के कंपैरिजन में कम से कम 12-15 प्रतिशत बढ़ा था। तो इस बार भी वो वोट शेयर बढ़ने की स्थिति में ही दिख रहा है। और गंजम में मैं खुद शॉक्ड हो गया था कि जब बीजू पटनायक जी की, की स्टैचू है, आप आई थिंक मैं जब गया था वहाँ पे असेंबली में, तो उसके जस्ट सामने लोग मोदी जी की बात कर रहे थे और यूथ भी बात कर रहे थे, विमेन भी बात कर रही थी, ओल्ड एज भी बात कर रहे थे, रैंडमली लोग बात कर रहे थे बीजू पटनायक जी के स्टैचू के सामने। ये आप समझ सकते हैं। और मेरे टीम ने भी डेटा यही दिया है कि गंजम में BJP is on a rise, how much rise it will happen we have to see, but it is on a rise. तो आप इससे इंडिकेटर ला पाते हैं, ये स्विंग एरिया के अंदर राइज कर रही पार्टी, जहाँ पे किसी का गढ़ है वहाँ राइज कर रही है, तो ये एक इंडिकेट करता है कि हवा किसकी तरफ जा रही है।
ओके, अगर आप वहाँ कोस्टल एरिया में भी गए और वेस्टर्न में भी गए,
कोस्टल, वेस्टर्न और मैं गंजम और इस एरिया के अंदर भी गया हूँ मैं।
जी, सदर्न सदर्न उड़ीसा, तो उसके वो, वोटर्स के जो पैटर्न है, उनका जो सोचना है उसमें अलग अलग है या एक तरह के सोचते हैं?
जी जी। देखिए, थोड़ा बहुत अलग डेफिनेटली है। अब जैसे वेस्टर्न उड़ीसा में तो एक तरफा बीजेपी का है, जो सदर्न उड़ीसा के अंदर बीजेपी का राइज पे है, पर वहाँ पे संगठन और ये सब भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे सीट को कन्वर्ट करने के लिए। सो वहाँ अभी भी स्टिल लॉयल बीजेडी वोटर्स हैं। पर मैं एक बात मैं आपको बताऊँ शक्ति जी, मैं बड़ा अचंभित हो गया कि मैंने उड़ीसा में मेरी टीम ने जो डेटा दिया मैं पूरा रिवील नहीं कर सकता आपको, पर वहाँ पे एक बहुत सॉलिड सपोर्ट पीएम मोदी का दिख रहा है अक्रॉस रीजन वाइज। तो अगर मैं रैंडम पोलिंग करूंगा उड़ीसा के अंदर तो मेरे को बहुत मेरे को ये 2019 में, क्योंकि मैं कोई नौसिखिया नहीं उड़ीसा की राजनीति, पिछली बार भी लोकसभा का इलेक्शन हमने बिल्कुल सही रूप से प्रिडिक्ट किया था, हमने कहा था असेंबली में Naveen patnaik जी जीतेंगे, इसीलिए इस बार मैं कह रहा हूँ कि मुझे थोड़ी सी करंट अलग दिख रही है लोकसभा में।
तो अभी से मोहर लगा ले।
आप इस बात की मोहर लगा लीजिए कि बीजेपी की सीट्स इस बार लोकसभा में पिछली बार से ज़्यादा बढ़ जाएंगी। बीजेपी बीजेपी को लोकसभा में उड़ीसा में चुनाव हरा सकती है और कोई नहीं, ये भी नोट कर लीजिए। बीजेपी ही बीजेपी को लोकसभा में उड़ीसा में चुनाव में पीछे कर सकती है और कोई नहीं। ये चुनाव नरेंद्र मोदी के लिए जीतने का चुनाव है उड़ीसा में लोकसभा के अंदर।
तो
बीजेपी जितनी कम सीट लेके आएगी उसका कारण यहाँ की बीजेपी रहेगी, ना कि नरेंद्र मोदी।
कुछ कारण आपको देखने मिला?
कारण मतलब आपको पोलिंग बूथ पे लोग होने पड़ेंगे, संगठन आपका ट्रैवल ग्राउंड पे होना पड़ेगा, आपको वोट डलवाने पड़ेंगे, ये सब चीज़ें अनिवार्य हैं। परंतु आपके पास
नहीं, जैसे आप बंगाल के बारे में बोल रहे थे कि वहाँ जो वो, वोट
इतना यहाँ पे कुछ नहीं होगा, इतना यहाँ पे नहीं। बंगाल का अलग सिस्टम है, यहाँ ऐसा सिस्टम नहीं है।
ने वोटर को धमकाना, उनके पोलिंग बूथ तक लेकर जाना, मैनेजमेंट, बूथ मैनेजमेंट,
ये यहाँ भी हो सकता है, यहाँ बूथ मैनेजमेंट तो किसी भी इलेक्शन में इंपॉर्टेंट है।
ने बीजे BJD का तो ये वो, वो करता करता आता है ना।
BJD की ये स्ट्रेंथ है, तभी मैं कह रहा हूँ।
हाँ हाँ,
पर मुझे लगता है कि लोकसभा वाइज पे वो स्ट्रेंथ इतनी काम नहीं करेगी, क्योंकि बीजेपी लोकसभा में अपनी पूरी ताकत लगाएगी। तो जितना मैं समझ पा रहा हूँ वोटर के मन में क्लैरिटी है कि कोई भी करे कि यार लोकसभा को वोट मुझे मोदी को देना है, असेंबली में देखेंगे।
ओके ओके।
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट। तो जब वोटर क्लियर है और यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं बंगाल जैसे, जहाँ बंगाल मान लो पैंतीस परसेंटेज माइनॉरिटी वोट है, मुस्लिम वोट है जो एक तरफा ममता बनर्जी को डालता है, यहाँ पे ऐसी स्थिति नहीं है। तो यहाँ पे क्लास वोटिंग है। जब क्लास वोटिंग के अंदर मेजॉरिटी क्लास अगर एक तरफ मूव कर रही है तो आपको उसमें समझना पड़ेगा कि जो करंट है that is for prime minister Narendra Modi.
तो आप जब रिवील करेंगे पूरा फिगर उड़ीसा का तो हम तो उसका जी उसका तो इंतज़ार रहेगा।
मार्च में
आ, तो आगे तो आ, हमारे साथ आपका तो रिश्ता बढ़ गया है, आगे भी आपके साथ आ,
मैं हमेशा आपके दर्शकों के साथ में जुड़ता रहूंगा। आर्गस के दर्शकों के साथ में उड़ीसा में क्या चुनावी माहौल है, किसको कितनी सीटें मिल रही है, कौन कहां से जीत सकता है, कौन कहां से हार सकता है, जन की बात की पूरी टीम जो है वो आर्गस के साथ में इसमें प्रखर रूप से उड़ीसा के अंदर काम करेगी।
तो फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए और बहुत कीमती जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद, नमस्ते।
नमस्ते प्रदीप जी। तो ଆମ ସହିତ ଥିଲେ ପ୍ରଦୀପ ଭଣ୍ଡାରୀ जी, ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ସିଏ ତଥ୍ୟ ରଖିଛନ୍ତି ଏବଂ ମୋଦି ଲହର ନୁହେଁ, ଏଥର ଓଡ଼ିଶାରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିବ ମୋଦି ସୁନାମି। ତ ସମୟ ହେଉଛି Amna Samna ଏଠି ରଖିବା। ନମସ୍କାର।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।